आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से back to back winning match prediction के साथ। हेलो दोस्तों, आप देखना शुरू कर चुके हैं Gyan Kosh और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप 2023 के मैच नंबर 32 की, जो कि खेला जाएगा न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका के बीच। ये मुकाबला 1 नवंबर को इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग दोपहर दो बजे से Maharashtra cricket association stadium Pune में खेला जाएगा। हम इस वीडियो में बात करेंगे दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की, पिच रिपोर्ट की, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की, करेंगे टीम का कंपैरिजन और जानेंगे कौन सी टीम जीतने वाली है इस मुकाबले को। इसलिए अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बने बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। बात करें अगर इन दोनों के बीच हुए हेड टू हेड मुकाबलों की, तो इन दोनों के बीच अभी तक कुल इकहत्तर मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से 25 मुकाबलों में न्यूजीलैंड की टीम जीती है, वहीं इकतालीस मुकाबलों में साउथ अफ्रीका ने जीत हासिल की है। हेड टू हेड मुकाबलों के अकॉर्डिंग यहाँ पर साउथ अफ्रीका का पलड़ा काफ़ी भारी नजर आ रहा है। वहीं अगर इनके बीच हुए पिछले दस मुकाबलों की बात की जाए तो पिछले दस मुकाबलों में दोनों ही टीमें पाँच पाँच मुकाबले जीती हैं। तो यहाँ पर करंट परफॉर्मेंस देखा जाए तो दोनों ही टीमें लगभग बराबर हैं। अब बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की, तो हमें साउथ अफ्रीका की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे क्विंटन डी कॉक, कप्तान Temba Bavuma, Rassie van der Dussen, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, David Miller, Marco Jansen, Kagiso Rabada, Keshav Maharaj, Tabraiz Shamsi और लुंगी निगडी। साउथ अफ्रीका की टीम देखने में काफी स्ट्रांग नजर आ रही है, क्या इस मुकाबले को जीत पाएगी? इससे पहले बात करेंगे हम क्या रहेगी न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन। तो हमें न्यूजीलैंड की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे कप्तान Tom Latham, Devon Conway, Will Young, Rachin Ravindra, Daryl Mitchell, Glenn Phillips, James Neesham, Mitchell Santner, Matt Henry, Lockie Ferguson और ट्रेंट बोल्ट। दोनों ही टीमों का कंपैरिजन किया जाए तो यहाँ पर टॉप ऑर्डर में दोनों ही टीमें लगभग बराबर हैं और इनफॉर्म भी हैं। वहीं अगर मिडल ऑर्डर की बात की जाए तो यहाँ पर मिडल ऑर्डर में दोनों ही टीमें काफ़ी स्ट्रांग है और इनफॉर्म है। दोनों ही टीमों का मिडल ऑर्डर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है। वहीं बॉलिंग लाइनअप की बात की जाए तो यहाँ पर बॉलिंग लाइनअप में भी दोनों ही टीमें काफ़ी स्ट्रांग है, लेकिन इनफॉर्म नजर आ रही है यहाँ पर साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका अपने तीन लगातार मुकाबले जीत कर आ रही है, वहीं न्यूजीलैंड अपने पिछले दो मुकाबले हार कर आ रही है। तो यहाँ पर दोनों ही टीमें इस मुकाबले को जीत कर पॉइंट टेबल में आगे बढ़ना चाहेंगी और फाइनल की ओर अपना कदम बढ़ाना चाहेंगी। तो ये मुकाबला काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, जैकपॉट होगा ये मुकाबला। इसकी अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। इससे पहले बात कर लेते हैं हम पिच रिपोर्ट की कि किस तरह की पिच है, कैसा मुकाबला होगा, हाई स्कोरिंग या लो स्कोरिंग। तो ये मुकाबला जो खेला जाएगा वो पुणे के ग्राउंड में खेला जाएगा। यहाँ की पिच आमतौर पर बैटिंग फ्रेंडली रहती है और हमें हाई स्कोरिंग मुकाबले देखने को मिलते हैं। तो ये मुकाबला भी हमें हाई स्कोरिंग एनकाउंटर देखने को मिलेगा। यहाँ के फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ चौरानबे रन है, वहीं सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ चौहत्तर रन है। यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ज़्यादा जीतती है, इसलिए जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी करना चाहेगी। यहाँ पर जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी वो साढ़े तीन सौ के आसपास का स्कोर जरूरी बनाएगी। यहाँ का हाईएस्ट टोटल तीन सौ छप्पन है, वहीं लोएस्ट टोटल की बात की जाए तो दो सौ तीस है। यहाँ पर अभी तक हाईएस्ट चेज तीन सौ छप्पन हुए हैं, वहीं लोएस्ट डिफेंड की बात की जाए तो दो सौ तिरासी है। यहाँ पर स्पिन बॉलर्स के मुकाबले पेस बॉलर्स ज़्यादा विकेट चटकाते हैं। पेस बॉलर्स के लिए यहाँ पर काफ़ी फायदा रहता है इस पिच से।
हमने बात की दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की, पिच रिपोर्ट की और हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की। अब वक्त है हमारी फाइनल प्रेडिक्शन का। इससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टेलीग्राम को इसलिए ज्वाइन करना है क्योंकि वहाँ पर टॉस की प्रेडिक्शन, match prediction और सेशन प्रेडिक्शन भी मिलती हैं। इसी के साथ वुमेन्स बिग बैश लीग के जो भी मुकाबले चल रहे हैं उनकी प्रेडिक्शंस आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ हमारे टेलीग्राम चैनल पर। आप वहां पर चेक कर सकते हैं, हम लगातार बैक टू बैक काफ़ी सारा प्रॉफिट करा रहे हैं। अगर आप भी प्रॉफिट करना चाहते हैं और अपना लॉस कवर करना चाहते हैं तो अभी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बात करें अगर अपने पर्सनल प्रेडिक्शन की, तो हमारे अकॉर्डिंग दोनों ही टीमें बिल्कुल ही बराबर नजर आ रही हैं। एक धुआंधार जैकपॉट मुकाबला होगा, दोनों ही टीमें फेवरेट मिलेंगी, लेकिन हमारा पर्सनल प्रेडिक्शन ये कहता है कि इस मुकाबले में साउथ अफ्रीका की टीम जीत हासिल करेगी। हाँ दोस्तों, हमारे अकॉर्डिंग साउथ अफ्रीका इस मुकाबले को जीत रही है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। TOSS prediction, मैच की फाइनल अपडेट और सेशन प्रेडिक्शंस आपको मिल जाएंगे टेलीग्राम पर। वुमेन्स का जो भी मुकाबला है बिग बैश लीग का, उसकी भी प्रेडिक्शंस आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, इसलिए अभी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए, जिससे कि इसी तरह से आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और आप अच्छा खासा प्रॉफिट करते रहें।